निर्भया गैंगरेप मामले को आज पूरे सात साल हो चुके हैं। 16 दिसंबर 2012 को वह रात शायद ही कोई भूल पाया होगा जिस रात दरिंदगी की वारदात अंजाम दी गई थी, जिसके बाद सड़क से लेकर संसद तक विरोध प्रदर्शन किया गया था। लेकिन सात साल के बाद आखिर क्या बदलाव आया है? क्या देश की महिलाएं सड़क पर अपने आप को सुरक्षित मानती हैं? मौके का जायजा लिया हमारे संवाददाता अनमोल कुमार ने।
16 दिसंबर 2012 की वो हैवानियत वाली रात शायद ही कोई भूल पाएगा। दरअसल आज वही का 16 दिसंबर का दिन है। लगभग सात साल पूरे हो चुके हैं। निर्भया गैंगरेप की बात कर रहे हैं। जिस समय निर्भया मुनिरका से द्वारका की ओर जा रही थी, लगभग वो बस में चढ़ी ही थी, अपने दोस्त के साथ थी और छह दरिंदे उस बस में सवार थे, जिसके बाद इस हैवानियत भरी रात को बात को अंजाम दिया गया। साथ ही कुछ महिलाएं हमारे साथ हैं। आ, क्या मानती हैं, दिल्ली में सुरक्षा बढ़ी है?
नहीं, अभी तो कोई सुरक्षा नहीं है। मैं अ, अभी जो यहाँ पे अ, घूमने के लिए आई हूँ, तो मुझे भी यहाँ इतना सेफ्टी नहीं लग रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे सेफ्टी है।
क्या मानती हैं, एंटी रेप लॉ आया, तमाम ऐसे कानून बनाए गए कि कानून को अमल में भी लाने की बात कही गई, तो क्या लगता है?
नहीं, अभी तक तो कुछ नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी जस्ट एक हैदराबाद की भी केस हुई थी, तो उस पर भी कुछ नहीं हुआ था। बट एनकाउंटर एनकाउंटर में वो गए थे, बट अभी तो मुझे नहीं लगता कि कुछ हो रहा है। सिर्फ अ, कानून रूल्स निकल रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, बट कुछ एक्चुअल में प्रैक्टिकल में कुछ नहीं हो रहा है।
कानून में बदलाव होना चाहिए। हाँ।
वो लोग व- ऐसे ही घूम रहे हैं, वैसे ही रह रहे हैं, बट सेफ्टी नहीं है।
इसी वक्त जोर जोर बढ़ाते हैं।
क्या मानते हैं, तमाम कानून आए इसको लेकर?
न, कानून में कानून में थोड़ा म, बदलाव होना मांगता है। क्या लेट नहीं प्रोसीजर, कौन सी प्रोसीजर लेट नहीं होने मांगते, क्या थोड़ा सा एक्शन फास्ट होना मांगता है। क्या इसी कारण जो, जो दूसरे लोग घबराते नहीं। कोई भी कोई भी एक्शन फास्ट लेना चाहिए।
अभी इतने कानून है सब।
कानून में संशोधन भी किया गया, फांसी तक की सजा देने का प्रावधान किया गया है, क्या मानती हैं?
नहीं, मुझे नहीं लगता, मतलब अभी बोल तो रहे हैं सब हो रहा है हो रहा है, बट कुछ हो तो नहीं रहा है।
प्रैक्टिकली एक्शन लेट हो रहा है।
वो अ, दिख रहा है कि कानून है, रूल्स बना रहे हैं, बट एक्चुअल में तो कुछ नहीं हो रहा है।
हाँ
अब आप देश की राजधानी में आए हैं, सुरक्षा को कैसा देखते हैं?
मुझे
अगर Delhi Police की ही बात की जाए, रोडों पर गश्त की बात की जाए, तो कैसा देख रही हैं?
अ, पुलिस की सेफ्टी तो है यहाँ पे, Security है अच्छी, बट मैं एक लड़की हूँ तो खुद से मुझे ऐसे नहीं लग रहा था। मैं जब चल रही थी, जा रही थी, तो कोई अ, अ, ये बोल रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि मेरे लड़की के हिसाब से, मेरे हिसाब से तो यहाँ पे सेफ्टी इतनी थी, मतलब पुलिस की थी, बट आजू बाजू का जो एरिया है तो मुझे नहीं लग रहा था, थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा था यहाँ पे।
हाँ। थोड़े सब जगह।
क्या मानती है माता जी, लोगों को भी जागरूक होना होगा, साथ ही साथ शिक्षित भी होना होगा अगर इस तरीके की वारदात ना हो।
नहीं होनी नहीं चाहिए, सुरक्षा होनी चाहिए।
अ, लड़कियों को अपना भी Security करना चाहिए, कराटे वगैरह सीखना चाहिए। वो तो सेल्फी सेल्फ है, लेकिन आजू बाजू के लोग भी अ, हमारे जैसे उन्होंने भी उनको सेव किया, ल- दूसरे जो लड़के वगैरह उनको बताना चाहिए, अपने आप को लड़के को भी बताना चाहिए कि कैसा बर्ताव करना चाहिए बाहर जाके। यही अ,
शिक्षा एक महत्वपूर्ण अंग होता है, लोगों को शिक्षित भी होना चाहिए।
शिक्षित शिक्षित वो महत्वपूर्ण है कि घर से भी शिक्षा मिलनी चाहिए लड़कों को, और लड़कियों को भी पेरेंट्स ने दिया चाहिए कि सेल्फ डिफेंस कैसा करना चाहिए, वो महत्वपूर्ण है।
माता जी, एक महत्वपूर्ण अंग ये भी देखा जाता है कि बच्चों के साथ फ्रेंडली बिहेवियर रखना चाहिए ताकि जो बच्चे हैं अपने माता पिता को अच्छी पूरी बात बता सकें, जो पूरी घटना होती है उसे बता सकें, क्योंकि देखा जाता है बच्चे माँ बाप से बातें छुपा लेते हैं, जिसके बाद ये बड़ी वारदात कुछ ना कुछ हो जाती है।
हाँ, ज़्यादा भी फ्री,
हम्म, नहीं, वो फ्रेंडली रहना चाहिए बच्चों को, बच्चों के मन में क्या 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 चल रहा है वो भी देखना चाहिए उनका।
लेकिन ज़्यादा भी नहीं है,
ज़्यादा भी फ्रीडम फ्रीडम देगा तो अच्छा नहीं होगा, फ्रीडम नहीं चाहिए, वो अच्छा नहीं होगा।
क्या मानते हैं बच्चों की फ्रीडम भी इसका एक कारण हो सकती है?
हाँ बराबर है, इसका इसका भी परसेंटेज परसेंटेज है इसका भी। क्या ज़्यादा भी फ्रीडम नहीं चाहिए, फ्रीडम चाहिए, ज़्यादा फ्रीडम रहे तो वो भी गलत हो जाते है।
लेकिन कानून में बदलाव किए गए थे, कानून में तमाम बदलाव किए गए थे, फास्ट ट्रैक कोर्ट की भी बात की जा रही थी, लेकिन देखा जा रहा है दो हज़ार बारह के बाद लगभग सात वर्ष का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक फांसी नहीं हुई है।
लेकिन प्रैक्टिकल, हाँ ये बराबर है, प्रैक्टिकली हो नहीं रहा है। सिर्फ बता दे फास्ट एक्शन है, उससे भी लोग भी और कानून भी इसी वक्त कुछ घटनाएं घटती है ना, इसी वक्त जो ऐसा जोर लगता है, बाद में स्लो हो जाता है सब, ऐसा नहीं होना मांगता है।
कहीं ना कहीं लोगों का मानना है कि कानून में कमी है, क्योंकि ज़मीनी तौर पर इसको लागू नहीं किया जा रहा है। बात की जा रही है फास्ट ट्रैक कोर्ट की बात की गई, चाहे कानून में बदलाव की बात की गई हो, लेकिन लगातार ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं। चाहे हैदराबाद की वारदात की बात करें, चाहे एक महिला डॉक्टर को गैंगरेप के बाद जला दिया गया, ऐसी वारदातें तमाम सामने आई हैं, एक के बाद एक ऐसी वारदातें सामने आती जा रही हैं। तो कहीं ना कहीं कानून में भी कमी है, लेकिन लोगों को भी इसके लिए जागरूक होना होगा। कैमरा पर्सन राजेश के साथ अनमोल कुमार, Total Tv.